हेलो तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं एक टॉपिक जो है cell junction. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यूनिट वन का है। तो देखते हैं सेल्स के junction क्या होता है। तो आपकी बॉडी में जो सेल्स होती हैं वो कुछ इस तरीके से ग्रुप्स में मौजूद होती हैं। ये सेल्स हैं और सेल्स के बीच में कुछ स्पेस होता है जिसमें कि एक फ्लूइड होता है जिसे बोला जाता है मैट्रिक्स। ठीक है, अब ये सेल होती हैं, ये आपस में एक दूसरे से कनेक्ट होती हैं और जो चीज़ इन्हें आपस में कनेक्ट करके रखती है उसे बोला जाता है junction. तो cell junction वर्ड से ही आप समझ रहे होंगे, junction का मतलब होता है कि आप पॉइंट ऑफ मीटिंग, जिस पॉइंट पे कोई भी दो चीज़ आपस में मिलती हैं उसे junction बोला जाता है। ठीक है, तो जो junction होता है वो दो सेल्स को या फिर सेल्स से बाहर का जो ये मैट्रिक्स है उसको अटैच करके रखता है। मतलब कि कोई भी सेल है अपनी पोजीशन पे किसी भी junction की वजह से रहती है। Cell junction जो है दो चीज़ों के बीच में होती हैं, या तो वो सेल और सेल के बीच में हो सकती हैं या फिर सेल और ये मैट्रिक्स के बीच में हो सकते हैं। Cell junction किसी भी सेल को Stability प्रोवाइड करता है, दो सेल्स के बीच में communication करने के काम करता है। किसी भी सेल में स्ट्रेंथ्स और दो सेल के बीच में गैप मेंटेन रखना भी cell junction का ही काम होता है, और या फिर सेल को उनकी पोजीशन पे बाइंड रखने का काम भी cell junction का होता है। ठीक, अब ये जो cell junction है ये कुछ मेन तीन टाइप्स के होते हैं, जिसमें कि हमारा पहला है Anchoring junction. Anchoring junction में और तीन टाइप्स हैं, adhering junction, desmosomes and hemidesmosomes. Anchoring junction का मेन काम होता है कि सेल को सेपरेट करना। भाई सभी junction का काम एक ही होता है, सेल को सेपरेट करना है, तो कॉमन function है। और फिर एक काम होता है बाइंड करना, जो सेल्स हैं उन्हें आपस में बाइंड रखने का काम Anchoring junction का होता है। एंकरिंग का मतलब ही होता है एडहेशन, मतलब कि उन्हें सेल्स को अपनी पोजीशन पे रोकना। फिर आता है Gap Junction. Gap Junction का दूसरा नाम है communicating junction. अब ये junction क्या काम करता है, पहला तो सेल्स को सेपरेट करता है आपस में, फिर कम्युनिकेट करता है। जैसे दो सेल्स मौजूद हैं यहाँ पे और हमें इसमें से कुछ मटेरियल इसमें से आपस में ट्रांसफ़र करना है कुछ मटेरियल, तो वहाँ पे हमें क्या ज़रूरत पड़ेगा, Gap Junction. ठीक है, और अगला है occluding junction, या इसे बोला जाता है tight junction. Tight junction हमारी हम बॉडी में उस जगह पे प्रेजेंट होते हैं जहाँ पे हमें कोई भी मटेरियल को ट्रांसफ़र होने से रोकना है। जैसे आपकी बॉडी में स्टमक हो गया, आप फूड जब कोई भी खाते हैं, खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, तो वो आपके स्टमक में ही रहता है। ऐसा तो नहीं है कि स्टमक को पार करके दूसरी तरफ चला जाता है।
तो और आपकी किडनी में भी यही सेल्स होती हैं, इन सेल्स के बीच में यही tight junction होता है। तो ये होता है जंक्शन का बेसिक आइडिया। अब आइए डिस्कस करते हैं इनके टाइप्स को डिटेल में। तो फर्स्ट टाइप आता है Anchoring junction. Anchoring junction में पहला है एडहेरेंस जंक्शन, या इसे Adhering junction भी बोला जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जंक्शन दो सेल्स के बीच में होता है। यहाँ पे सपोज करिए मैंने ये दो सेल्स मानी हुई हैं, ये फर्स्ट सेल है, ये सेकंड सेल है। इन सेल को Adhering junction में बाइंड करके रखा जाता है कुछ प्रोटीन्स के ज़रिए, जिन्हें बोला जाता है ग्लाइकोप्रोटीन। जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये ग्लाइकोप्रोटीन के ज़रिए बाइंड होते हैं और ये होते हैं हमारे कैडरीन प्रोटीन। ठीक है, अब ये प्रोटीन्स जो होते हैं हमारी दोनों ही सेल्स पे एक लेयर से अटैच होते हैं, जिनके ज़रिए रुके होते हैं, और इन लेयर्स को बोला जाता है प्लेक। ठीक, ये प्लेक जो होते हैं फैटी सब्सटेंस से बने होते हैं, जैसे कि कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं ना, कोलेस्ट्रॉल हमारी सेल बनने में मदद करता है। तो यहीं पे कोलेस्ट्रॉल क्या काम करता है, इन प्रोटीन्स को अपने अंदर अटैच करा हुआ होता है और ये प्रोटीन्स आपस में ऐसे करके बाइंड अप होते हैं, जिसकी वजह से दोनों ही सेल अपनी पोजीशन पे फिक्स रहती हैं। और जब भी कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की प्रोसेस होती है तो उसकी वजह उसमें भी ये सेल जो है पूरी तरह से सेपरेट नहीं होती हैं, मतलब ये अपनी पोजीशन मेंटेन रखती हैं। और उसके बाद में ये जो प्लेक हैं ये अटैच होते हैं फर्दर माइक्रोफिलामेंट से। माइक्रोफिलामेंट, ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहे हैं ब्लू कलर के, ये है माइक्रोफिलामेंट्स। माइक्रोफिलामेंट्स आपके मसल फाइबर्स होते हैं जो कि होते हैं एक्टिन एंड मायोसिन, जो सेल कॉन्ट्रैक्शन में मदद करते हैं। जब भी सेल ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होती है, रिलैक्स होती है, उसमें ये काम आते हैं। तो यहाँ पे पूरा प्रोसेस ये होता है। यहाँ पे आपका ग्लाइकोप्रोटीन हो गया जो कि प्लेक से बाइंड होता है, और प्लेक माइक्रोफिलामेंट से बाइंड होते हैं जो कि माइक्रोफिलामेंट साइटोस्केलेटन पे होते हैं। साइटोस्केलेटन आपकी जो सेल्स का पार्ट होता है बचा हुआ सेल्स में ही अटैच होते हैं, जबकि बाकी में और डिफरेंट स्ट्रक्चर होता है माइक्रोफिलामेंट का। जैसे आपकी इंटेस्टाइन है, यहाँ पे जब आप फूड कोई भी इंजेस्ट करते हैं तो आपकी बॉडी में जाता है, ईसोफेगस में, स्टमक में, तो वो फूड जाने के बाद आपकी कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन होता है आपकी इंटेस्टाइन में। बट क्या होता है कि वो एक बार ऐसे रिलैक्सेशन हो गया, वो वापस से कॉन्ट्रैक्ट हो जाती हैं। तो यहाँ पे काम आता है आपका Adhering junction, जो कि आपकी सेल्स को बाइंड रखता है। नेक्स्ट आता है desmosomes. अच्छा, एक चीज़ मैंने आपको बता दी, Anchoring junction जो है बाइंडिंग जंक्शंस होते हैं, इनके तीन टाइप्स होते हैं। तो सेकंड टाइम पे अब आते हैं desmosomes. Desmosomes में सेम Adhering junction की तरह ही ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन से ग्लाइकोप्रोटीन्स अटैच होते हैं। बट यहाँ पे क्या होता है, ग्लाइकोप्रोटीन जो हैं ये प्लेक से अटैच होते हैं और प्लेक से क्या निकले हुए होते हैं हमारे माइक्रोफिलामेंट्स एक्टिन एंड मायोसिन। यहाँ पे आप देख रहे थे Adhering junction में कि माइक्रोफिलामेंट जो है आपके साइटोस्केलेटन से जुड़े थे, मतलब कि सेल के बाहर वाले पार्ट से जुड़े थे, बट यहाँ पे वो ऐसे ही इधर उधर जुड़े हुए होंगे, वो सेल के पार्ट से नहीं जुड़े होंगे। और ये माइक्रोफिलामेंट्स बाकी कहीं और किसी और सेल से यहाँ पे जुड़ रहे होंगे और यहाँ पे भी एक कोई जंक्शन बना रहे होंगे ऐसे करके। तो मतलब माइक्रोफिलामेंट ऐसे ही फैले हुए होते हैं। अब ये क्या काम करते हैं, ये होते हैं हमारे स्किन एपिडर्मिस में, मतलब कि अगर किसी भी चीज़ को ऐसे खींचा जाए तो वो वापस अपनी पोजीशन, जैसे ये स्किन है, मैं इसे ऐसे पुल कर रहा हूँ, ये वापस अपनी पोजीशन पे आ रही है। तो यहाँ पे कौन से जंक्शंस हमारे काम कर रहे हैं, desmosomes. नेक्स्ट आ जाता है टॉपिक hemidesmosomes. हेमीडेस्मोसोम आप नाम से ही समझ रहे हैं कि ये डेस्मोसोम का हाफ होता है, हेमी का मतलब होता है हाफ और desmosomes. अब मैंने आपको बताया था कि जंक्शन हमारे दो तरीके के होते हैं, सेल और सेल के बीच में और सेल और मैट्रिक्स के बीच में। तो ये हमारा स्पेशल टाइप का जंक्शन है जो कि होता है सेल और मैट्रिक्स के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि आप एक तरफ इस दो सेल्स नहीं होंगी, यहाँ पे एक तरफ आपकी सेल्स होगी desmosomes की तरह, जिसमें कि प्लेक होगा, जो प्रोटीन्स होंगे और माइक्रोफिलामेंट निकला हुआ होगा, बट इसमें जो प्रोटीन है उसका एक पार्ट सेल्स के प्लाज्मा मेम्ब्रेन से अटैच होता है, दूसरा पार्ट आपका मैट्रिक्स से अटैच होता है। जैसे आपकी स्किन में भी कुछ सेल्स होती हैं एपिडर्मिस, और आपकी आई में कुछ सेल्स होती हैं, और हेयर, जैसे हेयर आपका अटैच होता है ना ऐसे अंदर माइक्रोफिलाम सॉरी मैट्रिक्स से, तो ये होता है hemidesmosomes. नेक्स्ट बढ़ते हैं Gap Junction की तरफ। Gap Junction नाम से ही आप समझ रहे हैं कि ये सेपरेशन करता है, गैप मेंटेन रखता है दो सेल्स के बीच में। तो ये जंक्शन हमारा सेल टू cell junction होता है, ये दो सेल को सेपरेट करने का काम करता है और साथ ही सेपरेट करने के अलावा ये उन सेल्स के बीच में communication भी मेंटेन रखता है और साथ ही कुछ आयंस का और इम्पोर्टेंट न्यूट्रिएंट का ट्रांसफ़र करता है। हमारी कुछ सेल्स होती हैं बॉडी में जिन्हें इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट की ज़रूरत बराबर रहती है, जैसे हमारी आई की जो स्किन्स होती हैं उनमें, सॉरी आई की जो सेल्स होती हैं उनमें न्यूट्रिएंट्स हमेशा चाहिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये दो सेल्स हैं, इन दो सेल्स के बीच में ये कुछ प्रोटीन की कुछ ट्यूब्यूल्स हैं, मतलब कोई ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, दो प्रोटीन हैं, उनके बीच में थोड़ी सी जगह है जहाँ से कोई भी मटेरियल ट्रांसफ़र हो सकता है। तो ये क्या काम कर रही हैं कि दो सेल्स को आपस में सेपरेट भी कर दे रही हैं और कुछ भी मटेरियल का ट्रांसफ़र भी इन प्रोटीन्स के ज़रिए हो सकता है। तो ये प्रोटीन्स की जो ट्यूबुल होती हैं इन्हें बोला जाता है कनेक्जेंस या कनेक्शंस, ठीक, इन्हें बोल सकते हैं। ये आपके कहाँ पे प्रेजेंट होती हैं, मस, मसल सेल्स में, नर्व सेल्स में। आपके जो न्यूरॉन्स होते हैं वहाँ पे आपको न्यूट्रिएंट बहुत ज़्यादा चाहिए होता है।
नेक्स्ट बढ़ते हैं tight junction की तरफ। ये आपका थर्ड टाइप का जंक्शन है और tight junction से आप टाइट वर्ड से ही समझ रहे हैं बहुत ही ज़्यादा कॉम्पैक्ट हो जाना, कॉम्पैक्ट जहाँ पे कोई भी स्पेस ना हो। तो यहाँ पे आपका ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन्स जो होते हैं वो कुछ सेल्स में इस तरीके से बाइंड होते हैं कि वहाँ पे कोई भी स्पेस ना बचे, एकदम सील कर देते हैं स्पेस को, इंट्रासेल्यूलर स्पेस को एकदम सील कर देते हैं और कोई भी पासेज होने से प्रिवेंट करते हैं। तो जैसे स्टमक है, आपने फूड खाया है, इंटेस्टाइन है, यूरिनरी ब्लेडर जहाँ पे आपका यूरिन जो है सिर्फ और सिर्फ आपके यूरिनरी ब्लेडर में होता है, वो बाहर बॉडी के और किसी पार्ट्स में नहीं जाता है। तो इन जंक्शंस में क्या होता है कि ये आपके प्रोटीन्स मिलके कुछ इस तरीके से ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन्स होते हैं, ये कुछ इस तरीके से आपके सेल्स को चारों तरफ से बाइंड कर लेते हैं, cell junction को। ये दो सेल्स हैं सपोज करिए मेरे हाथ, और इनको आपस में ऐसे बाइंड कर देंगे कि कोई भी स्पेस नहीं रह जाएगा। तो ये होता है हमारे जंक्शन, तीन टाइप्स के होते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको इन नोट्स का लिंक चाहिए हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट मिल ही जाएगी, इस प्लेलिस्ट पे जाके आप देख लीजिए। मिलते हैं किसी और एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।